नमस्कार, स्वागत है आपका प्रोफ़ेशनल एस्ट्रोलॉजी पर। मैं यश राज तिवारी आज आप सभी के सम्मुख उपस्थित हुआ हूँ केतु की दृष्टि के प्रभाव को लेकर। तो यदि आप जानना चाहते हैं कि केतु की दृष्टि होती है या नहीं होती है तो किस तरह से रिजल्ट देती है, इन सभी विषयों पर चर्चा हमारे आज के इस कार्यक्रम में होने वाली है। यदि आप इस कार्यक्रम को देखते हैं और इस कार्यक्रम के माध्यम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को लाइक करिए, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि इन फ्यूचर जो भी कंटेंट मेरे द्वारा इस चैनल पर अपलोड किए जाता है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। यदि इस कार्यक्रम के माध्यम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में शेयर करें ताकि और भी लोगों का लाभ हो और उसका माध्यम आप बने। अपने कार्यक्रम की शुरुआत से पहले यदि आप जानना चाहते हैं कि वह आपका वर्ष 2024 कैसा जाने वाला है, साथ ही साथ देवगुरु बृहस्पति का गोचर आपके लिए क्या लाभ और क्या हानि को लेकर के आ रहा है, तो इस विषय पर हमारे इस चैनल पर राशिफल के वीडियोस तैयार किए गए हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के जो आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा, उस लिंक में प्रत्येक लग्न एवं प्रत्येक राशि के जातकों के लिए वीडियोस दिए हुए हैं, तो जाकर के एक बार आप अवश्य ही उन लिंक्स को चेक कर लीजिएगा। साथ ही साथ उन वीडियोस को अंत तक देखिएगा, क्योंकि क्या उपाय आपको करने चाहिए जिससे आप इस वर्ष को साथ ही साथ देवगुरु बृहस्पति के राशि परिवर्तन प्रभाव को अपने लिए श्रेष्ठ बना सकें। अब हम बिना विलंब किए आपने आज के इस कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले तो केतु जो हैं उनको मंगल की छाया के रूप में जाना गया है, कुजवत केतु। थोड़ा सा केतु के विषय में इंट्रोडक्शन देना भी अत्यधिक आवश्यक है। केतु को मूलतः शुभ ग्रह के रूप में ही देखा जाता है, परंतु ये सदैव राहु के सामने होते हैं, जिसके चलते इनकी गणना पापक ग्रह के रूप में हो जाती है। लेकिन ये आध्यात्मिक प्लैनेट है, व्यक्ति को उत्थान देने वाला है। व्यक्ति की सोच से अगर इसका ग्रह का प्रभाव बने तो व्यक्ति की सोच ऊर्ध्वगामी हो जाती है, ग्रोथ करने वाली सोच हो जाती है। तो कहीं ना कहीं केतु एक पॉजिटिव प्लैनेट है। बहुत से लोगों के बीच में केतु की दृष्टि को लेकर के मतभेद है, परंतु यदि आप पुरातन ऋषियों के मत में देखें तो राहु और केतु दोनों की ही दृष्टियां होती हैं। साथ ही साथ यदि आप जब जन्म कुंडलियों को देखते हैं तो अनुभव में पाएंगे कि राहु और केतु दोनों की ही दृष्टि होती है। केतु की दृष्टि का प्रभाव भी देखने में आता है और केतु की दृष्टि को भी मानना अत्यंत आवश्यक है। स्पेशली केतु की फिफ्थ और नाइन्थ दृष्टि, पांचवी और नवीं दृष्टि बहुत ही शुभ दृष्टि मानी गई है। सातवीं दृष्टि में भी शुभ प्रभाव होता है, परंतु सातवीं दृष्टि उसी भाव पर होती है जहां राहु बैठे होते हैं। तो राहु के होने के चलते केतु का शुभ प्रभाव नहीं देखने में आता आ पाता, परंतु केतु की फिफ्थ और नाइन्थ दृष्टि जिस भाव में होती है वहां कहीं ना कहीं शुभत्व क्रिएट करती है। और आप ये कह सकते हैं कि केतु की दृष्टि जिस भाव पर होती है, जिस ग्रह पर होती है, उस भाव या उस ग्रह से संबंधित ग्रोथ हमको अपने जीवन में देखने मिलती है। या आप ये भी बोल सकते हैं कि उस ग्रह के प्रभाव में केतु की दृष्टि वृद्धि कर देती है। केतु आकस्मिकताओं के कारक हैं। यदि केतु पंचम भाव में बैठ करके लग्न को देखें या केतु नवम भाव में बैठ करके लग्न को देखें तो ऐसे व्यक्ति के जीवन काल में कई बार आकस्मिक घटनाएं इतनी प्रबल रूप से हो जाती हैं कि उसका पूरा जीवन ही चेंज हो जाता है। इसके लिए केतु पर भी शुभ ग्रहों की दृष्टि हो, लग्न पर केतु के अलावा किसी और शुभ ग्रह की दृष्टि हो तो ये प्रिडिक्शन और बढ़ चढ़ करके देखने में आती है और शीघ्र शीघ्र इसका रिजल्ट जातक को देखने में मिल जाता है। नॉर्मली देखा जाए तो केतु राहु के सदैव सामने होते हैं और ये राहु के बुरे प्रभावों को कम करते हैं, राहु के दुष्प्रभावों को बैलेंस करते हैं। राहु की वजह से जो परेशानियां होती हैं उन परेशानियों को कम करने का कारण बनते हैं केतु। जिस तरह से राहु की दृष्टि में विच्छेद होता है, राहु जिस भी भाव पर दृष्टि डालते हैं उस भाव से संबंधित चीज़ों में, रिश्तों में विच्छेद करते हैं। केतु ऐसा नहीं करते हैं। केतु की दृष्टि में विच्छेद नहीं होता है, केतु की दृष्टि विच्छेदात्मक नहीं मानी गई है। यदि केतु की दृष्टि लग्न पर हो तो व्यक्ति के जीवन काल में आकस्मिक रूप से कुछ घटनाएं ऐसी घटित होती हैं जिससे वो अपने जीवन काल में ग्रोथ पा लेता है। यदि द्वितीय भाव पर केतु की दृष्टि पड़ती है, पांचवी या नवीं दृष्टि की मैं बात कर रहा हूँ, सेवंथ दृष्टि की बात यहाँ पर नहीं हो रही है। अगर द्वितीय भाव पर केतु की दृष्टि पड़ती है तो आकस्मिक रूप से धन प्रदायक मानी जाती है। तृतीय भाव पर हो तो ऐसे जातकों के भाई बहनों की ग्रोथ अचानक से देखने में आती है। तो हर भावों के अकॉर्डिंग आप इसको रिलेट कर सकते हैं। चतुर्थ भाव पर यदि केतु की फिफ्थ एस्पेक्ट या एट्थ हाउस से बैठ करके नाइन्थ एस्पेक्ट पड़ता है तो कहीं ना कहीं जातक को अकस्मात रूप से भूमि, भवन या वाहन की प्राप्ति भी देखने में आती है। तो केतु की दृष्टि का प्रभाव श्रेष्ठ है। जो दर्शक जन्म कुंडलियों का अध्ययन करते हैं या आप अपनी जन्म कुंडली में देखते हैं तो आप उठा करके देखिए कि केतु कहाँ बैठे हैं, किन दो भावों पर उनकी फिफ्थ और सेवन्थ दृष्टि पड़ रही है। यदि उस भाव पर किसी अन्य पापक ग्रह जैसे शनि, सूर्य की दृष्टि नहीं पड़ रही होगी तो वो भाव ही कहीं ना कहीं आपके जीवन में आपकी ग्रोथ का कारण बनेगा और उस भाव से जुड़ करके आकस्मिक घटनाएं आपके जीवन काल में घटित होंगी जो कि पॉजिटिव होंगी। अब पॉजिटिव कब होंगी? जब केतु पर शुभ ग्रहों का प्रभाव हो या केतु अधिष्ठित राशि का स्वामी जो है, केतु जिसकी राशि में बैठे उस राशि का स्वामी जो है वो पीड़ित अवस्था में नहीं होना चाहिए। तो प्रिय दर्शकों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही रखते हैं। आशा करता हूँ कि इस सूत्र से आप सभी संतुष्ट होंगे। इस सूत्र को सुनकर आपके ज्ञान में अभिवृद्धि हुई होगी एवं आप इस सूत्र को अपनी जन्म कुंडली पर लगाएंगे एवं जन्म कुंडली के अध्ययन में ये सूत्र आपका सहयोगी होगा। आज के इस कार्यक्रम में बस इतना ही रखते हैं। यदि आपको ये कार्यक्रम पसंद आता है तो आप इस वीडियो को लाइक करिए, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि इन फ्यूचर जो भी कंटेंट मेरे द्वारा इस चैनल पर अपलोड किया जाता है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और इस कार्यक्रम के माध्यम से यदि आपके ज्ञान में अभिवृद्धि होती है तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में शेयर करें ताकि और भी लोगों का लाभ हो और उसका माध्यम आप बने। आज के इस कार्यक्रम में बस इतना ही रखते हैं। नमस्कार।